नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता है, हमने एक सीरीज शुरू कर रखी है HTET के लिए। तो इससे पहले हमने जो आपका HTET का 2011 का पेपर हुआ था वो हमने सोल्व करवा दिया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर आप देख सकते हैं। फिर 2011 के बाद भाई 2013 का पेपर हुआ। आज हम इसमें ईवीएस देखेंगे, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि किस प्रकार से HTET में क्वेश्चन आज तक आए हैं और कौन से टॉपिक आपको करने चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आया कि पत्तों का हरा रंग किसके कारण होता है। ये आप सभी को पता होता है कि क्लोरोफिल के कारण क्या है जो इनका हरा रंग होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, क्लोरोफिल जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जो लाल रक्त कोशिकाएं शरीर में ऑक्सीजन ले जाती हैं, वयस्कों में वे खाली स्थान में बनती हैं। देखिए ये आरबीसी की बात कर रहा है। अगर आरबीसी की बात करें तो एक आपने नाम सुना होगा बोन मैरो। तो ये किसके अंतर्गत बनती हैं, बोन मैरो के अंतर्गत बनती हैं। और बोन मैरो को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, अस्थि मज्जा बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय मूल का नहीं है। अगर हम भारतीय मूल की बात करें तो आम भी भारतीय मूल का है, केला भी, नारियल भी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी जो है स्ट्रॉबेरी जो है ये भारतीय मूल का नहीं है। तो ये कॉमन बेसिक क्वेश्चन है, ये तो आप क्या है वैसे भी बता सकते हो। अगला है, एक शिक्षक मेधा पाटकर और अमृता बिश्नोई के योगदान के बारे में बोल रहा है, तो उनका योगदान किस बारे में। उन्होंने दो नाम आपके सामने रखे, एक तो मेधा पाटकर रखा और एक अमृता देवी बिश्नोई रखा। तो आप सभी को पता है, सबसे पहली बात तो ये पूछेगा उसी के बारे में जिस बारे में क्या है आपका पेपर है, मतलब कि टॉपिक आया हुआ है। जैसे कि ई पर्यावरण के बारे में क्वेश्चन पूछ रखा है तो पर्यावरण सब्जेक्ट में पूछ रखा है तो उसी का होगा। तो सबसे पहली बात तो यही देखो कि राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा, क्योंकि उनके आंदोलन पर्यावरण मुद्दे पर थे, इसलिए तो उसने पर्यावरण में दिया है। एक बार इसके बारे में मैं थोड़ी ही डिटेल से आपको बता भी देता हूँ। देखिए, एक शिक्षक अपने योगदान के बारे में बात कर रहा है क्योंकि उसकी प्रवृत्ति पर्यावरण मुद्दे पर है। मेधा पाटकर एक सामाजिक कार्यकर्ता है जिन्होंने भारत के गुजरात में नर्मदा नदी पर विवाद सरदार सरोवर परियोजना से प्रभावित लोगों के लिए संघर्ष का क्या है नेतृत्व किया। अगर दूसरी तरफ नज़र डालें कि बिश्न-, एक बिश्नोई महिला अमृता देवी की तीन सौ तिरसठ से अधिक अन्य बिश्नोइयों के साथ, जो आपने अगर डिटेल से वीडियो देखी होंगी तो मैंने बताया था, जो खेजड़ी के पेड़ थे पेड़ थे उनको काटने में उन्होंने क्या है चिप गए थे वो, मतलब कि पेड़ों को काटने से रोक रहे थे, उनको बचाने के चक्कर में क्या है इनको भी मार दिया गया था। तो ये आप सभी ने पढ़ा होगा, तो उनको भी क्या है मार दिया गया था। तो इन दोनों का संबंध किससे है, तो पर्यावरण के मुद्दों से संबंधित है। नेक्स्ट है, कि सुनामी आने का मुख्य कारण क्या है। ये आपका बेसिक साइंस का क्वेश्चन है, तो ये आप बता सकते हो और वैसे भी ऑप्शन से भी बता सकते हो। एक बहुत गर्म महासागर नहीं, मछलियों का एक बड़ा तट नहीं, एक पिघलता हुआ ग्लेशियर नहीं, समुद्र के नीचे भूकंप, बिल्कुल ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी। तो इस प्रकार से आप ऑप्शन भी क्या है कट कर सकते हो। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्षा का मुख्य कारण है। ये मेरे ख्याल से आप सभी को बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फिल्ट्रेशन से ही नाम से ही पता चल रहा है क्या होता है। ये नहीं हो सकता, वाष्पीकरण हो सकता है, संघनन हो सकते हैं, ये दोनों हैं। तो लास्ट ऑप्शन दिया उसने वाष्पीकरण तथा संघनन दोनों, तो जो इसमें दोनों होंगे वही हमारा क्या है राइट आंसर हो जाएगा। तो डी जो है यह वर्षा का एक मुख्य कारण है, तो दोनों इसमें हो जाएंगे आपके। नेक्स्ट है, रोहित कैंची की मदद से कार्ड शीट द्वारा विभिन्न आकृतियां बना रहा है, तो इस गतिविधि में किस बल का प्रयोग कर रहा है। देखिए कैंची की कैंची की मदद से बोला उसने कि एक कार्ड शीट बना रहा है, तो उसमें मांसपेशियों का बल हो रहा है नहीं, घर्षण बल हो रहा नहीं, उसमें उसका क्या यांत्रिक बल लग रहा है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो सी है उसका राइट आंसर हो जाएगा। तो हम ये बोल सकते हैं जो थोड़े ही साइंस के भी बेसिक क्वेश्चन है वो भी 2013 के अंदर क्या है दिए गए हैं। नेक्स्ट है, देखिए ये भी थोड़ा अगर बात करें, खालिस्तान को विज्ञान सीखने को अधिक प्रभावी बनाने की एक कुंजी माना जाता है। देखिए उसने किसको बोला है, साइंस को बोला है। तो साइंस में मेन इंपॉर्टेंट क्या है, प्रैक्टिकल है। मतलब कि आप प्रैक्टिकल करके देखोगे तभी तो पता चलेगा। अगर विज्ञान साइंस की बात कर रहा है तो स्टोरी नहीं हो सकता, संगोष्ठी समूह नहीं हो सकता, तो प्रैक्टिकल जो है प्रयोगात्मक करके ही क्या है साइंस में हम उसको प्रभावी या अधिक उसमें कुशल हो सकते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये जो है राइट आंसर हो जाएगा। ये आप सभी ने पढ़ रखा होगा कि जो गर्म रक्तधारी जानवरों को पेश करने हेतु सबसे अच्छी शिक्षण सहायता कौन सी होनी चाहिए। देखिए उसने क्या बोला है, गर्म खून वाला। आपने एक क्वेश्चन जरूर पढ़ा होगा, गर्म खून वाला कौन होता है, कुत्ता होता है। और अक्सर पेपर के अंतर्गत तो यही ऑप्शन दिया जाता है, ज़्यादा पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। तो वही आया था, कक्षा के बाहर बैठा कुत्ता। तो वैसे गर्म खून वाला कौन होता है, कुत्ता होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी हो जाएगा। फिर है ध्रुव तारा सभी मौसमों में स्थिर प्रतीत होता है, क्यों होता है? क्योंकि ध्रुव तारा पृथ्वी के उत्तर उत्तरी ध्रुव की दूरी के ऊपर क्या है, स्थित होता है। इसके बारे में मैं थोड़ा आपको डिटेल से बताता हूँ। देखिए ध्रुव तारा एक दृश्यमान है, और जो लगभग एक के साथ संरेखित होता है। एक तारा जिसकी स्पष्ट स्थिति खगोलीय ध्रुवों में से एक के करीब है और जो पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव से देखे जाने पर लगभग सीधे ऊपर की ओर दिखाई देता है या स्थित है। एक समान अवधारणा पृथ्वी की तुलना में अन्य ग्रहों पर भी लागू होती है। व्यवहार में पोल स्टार शब्द आमतौर पर यूज किया जाता है, जो कि वर्तमान उत्तरी ध्रुव तारा है, जिसे उत्तर सितारा भी क्या है कहा जाता है। तो इस प्रकार से उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है वह बताइए। यहाँ से थोड़े ही आपको पता चल रहा होगा कि 2011 का मैंने पेपर करवाया, उसमें भी कुछ क्वेश्चन आपको क्या है स्टेटिक जीके के देखने को मिले, और जो मैं 2013 का पेपर आपका सोल्व करवा रहा हूँ इसमें भी कुछ आपको स्टेटिक जीके के क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो आप ये वाला पेपर भी देने जाओ तो पहले थोड़े स्टेटिक जीके के क्वेश्चन जरूर पढ़ें, उसमें से आपके छः सात क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे। और जो कॉमन कॉमन जो आपके साइंस के क्वेश्चन है ना, कुछ मैं टॉपिक बता दूँगा, उन टॉपिक को तो ज़रूर पढ़ें। अगर आप उन टॉपिक को करोगे तो आपके नंबर सही बनेंगे। तो चलिए इसको देख लेते हैं। सबसे पहला, ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड को मानव तथा पौधों दोनों द्वारा विकसित किया जा सकता है। बिल्कुल नहीं किया जा सकता भाई, दोनों के द्वारा मानव तो विकसित कर ही नहीं सकता। फिर है, मानव ने ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड दोनों को विकसित किया है, बिल्कुल गलत है। पौधों ने ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड दोनों को विकसित किया है, बिल्कुल ठीक बात है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक छात्र ने दो बक्से तैयार किए। पहले बक्से में सूर्य, पानी तथा हवा, तीन नाम दिए उसने। पहले बक्से में सूर्य, पानी तथा हवा के नाम के नाम सहित तीस पर्चियां डाली गई, जबकि दूसरे में कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैसों के नाम सहित पर्चियां डाली गई। पहले बॉक्स का नाम क्या है? देखिए पहले बॉक्स का नाम पूछा है, सूर्य, पानी, हवा, ये क्या है, प्रकृति द्वारा है, तो प्राकृतिक संसाधन कहलाएँगे। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राकृतिक संसाधन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? गलत वाले क्वेश्चन जरूर पूछे गए हैं। सबसे पहले है, कुनैन एक मलेरिया दवाई है, उसे किनकोना नहीं, ये यहाँ पर आएगा सिनकोना, सिनकोना पौधे से प्राप्त किया जाता है, ये ठीक है भाई। चावल वनस्पति तेल का सबसे अच्छा स्रोत है। मान लीजिए आपको इसमें डाउट लग रहा है तो और ऑप्शन पढ़ लेते हैं, हम ऑप्शन कट करके देख लेंगे। दालें प्रोटीन का अच्छा स्रोत होती हैं, बिल्कुल ठीक है, ये भी हमारा क्लियर हो चुका है। हरी सब्जियाँ विटामिन तथा मिनरल की अच्छी स्रोत होती हैं, बिल्कुल ठीक है। तो कौन सा गलत है? ये गलत है। तो ऐसे भी आप क्या है, अगर आपको मान लीजिए यहाँ पर कंफ्यूज हो रहे हो तो और ऑप्शन देख के भी आप पता लगा सकते हो। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, बी जो हमारा राइट आंसर हो, हो जाएगा, क्योंकि उसने नई वाला पूछा है।
नेक्स्ट है, उत्सर्जन प्रणाली के संदर्भ में कौन सा नहीं आता है? नहीं वाला ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन आया हुआ है। किडनी आती है, फेफड़े आते हैं, त्वचा आती है, कान नहीं आता उत्सर्जन के अंतर्गत। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? बी जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो साइंस के जो गिने चुने टॉपिक होते हैं वहाँ से क्वेश्चन उठाए गए हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं अगर आप बताओगे तो नेक्स्ट वीडियो में आपको ईवीएस के टॉपिक भी बता दूंगा कौन से आपको करने चाहिए। अगला देखिए, मिथिला लोक चित्रकला को किस लोकप्रिय रूप में जाना जाता है? तो ये तो आप सभी को पता होगा, आपने पढ़ भी रखा होगा, मिथिला जो है ये मधुबनी से जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। एक बार इसके बारे में मैं डिटेल से बता देता हूँ आपको। देखिए, मधुबनी या मिथिला पेंटिंग एक भारतीय पेंटिंग है जिसका अभ्यास बिहार राज्य भारत में किया जाता है और नेपाल में तराई के आसपास के हिस्सों को प्राकृतिक रंगों और रंजकों का उपयोग करते हुए टहनियाँ, ब्रश, नीब कलम और माचिस के साथ किया जाता है। और इसकी विशेषता है आंखों को पकड़ने वाले ज्यामितीय पैटर्न। प्रत्येक अवसर और त्यौहार जैसे जन्म, विवाह, दुर्गा पूजन या सूर्य शास्त्र, काली पूजन, उन पर क्या है इसका प्रयोग किया जाता है या फिर ये दुर्गा पूजन के लिए क्या है ये चित्र बनाए जाते हैं। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी है। कई बार इसका आपको कहाँ पर बनाया जाता है ये भी पूछ लेता है, तो मैंने बताया आपको बिहार राज्य में बनाया जाता है। ठीक है, किसके लिए ये उपयोग है या मतलब प्रसिद्ध है? आपको चित्रकला के लिए यह प्रसिद्ध है। ये चीज़ें तीनों आपको पता चल गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना कक्षा में प्रदर्शित नहीं की जा सकती? नहीं वाले क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए हैं। तो देखिए, बर्फ से जल गठन ये हम कर सकते हैं क्योंकि क्लास के अंतर्गत बर्फ लेके आ सकते हैं, तो ये क्वेश्चन तो बिल्कुल ठीक है। ये संक्षेपण भी हम क्या बता सकते हैं, स्नो फॉर्मेशन भी बता सकते हैं, फॉग फॉर्मेशन नहीं बता सकते। क्यों नहीं बता सकते? क्योंकि इसमें हमको टेम्परेचर की ज़रूरत पड़ती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। वर्षा जल संचयन का सबसे उपयुक्त इस्तेमाल किसके अंतर्गत किया जाता है? अगर सबसे उपयुक्त, सबसे वर्षा जल का तो देखिए कृषि में भी किया जाता है, सिंचाई में भी किया जाता है, सबसे उपयुक्त इस्तेमाल बोला इसने, तो सबसे उपयुक्त इस्तेमाल में हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी में हो जाएगा, क्योंकि भूजल स्तर का उदय क्या है उसके अंतर्गत किया जाता है। देखिए इसके बारे में मैं थोड़ा आपको डिटेल से बता देता हूँ। वर्षा जल संचयन का सबसे उचित उपयोग भूजल के स्तर का किया जाता है। क्यों? क्योंकि भूजल के स्तर का 0.40 किलोवाट प्रति घंटे से बढ़ना है और रूफ टॉप रेन वाटर जो होती है जिसके माध्यम से छत पर बारिश के जल का संचयन किया जाता है और जलाशयों में संग्रहित किया जाता है और फिर क्या उसको उपयोग में लिया जाता है। तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा भाई। नेक्स्ट है, जैविक वातावरण में क्या शामिल है? उत्पादक भी है, उपभोक्ता भी है, डीकम्पोज भी है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। तो राइट आंसर ये सभी क्या है इसके अंतर्गत शामिल है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? डी हो जाएगा। देखिए, एक जैव पर्यावरण एक पारिस्थितिक तंत्र का जैविक घटक है और इसमें पौधे और जानवर शामिल है। यह वातावरण उनके बौद्धिक पर्यावरण के साथ जीवों के संपर्क का भी एक क्या है, जैविक समुदाय है। तो इसलिए उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा सभी। फिर है यहाँ से जो पूछा गया था, आप सभी को पता है, जो 2011 का पेपर हुआ, यहाँ से क्वेश्चन आया ट्रैवल वाले से पहले भी और अब की बार भी दिया गया है। तो कम से कम छः सात बार ट्रैवल वाले से क्वेश्चन आ रहा है। तो जो आपका ट्रैवल वाला जो टॉपिक है उसको आप पढ़ सकते हैं, अब की बार भी आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। जैसे कि कोंकण रेल किस, किसे सीधा जोड़ती है, तो सोचने की भी जरूरत नहीं है, जिसने पिछली वीडियो देखी थी मैंने बताया था मंगलोर तथा मुंबई को ये जोड़ती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया, ऊर्जा प्रवाह के निम्नलिखित चार्ट का अध्ययन करें। तो भाई ये पीडीएफ में थोड़ी ही मिसप्रिंट है क्योंकि चार्ट में कुछ दिखाई दे नहीं रहा, दे नहीं रहा है कि क्या ऊर्जा होती है, तो इस क्वेश्चन को हम छोड़ देते हैं। अब क्या बताएं, कुछ चार्ट के अंतर्गत क्या है, सो ही नहीं हो रहा। देखिए भाई, हाँ वैसे अगर मैं इसके राइट आंसर की बात करूँ तो इसका राइट आंसर क्या है, सबसे पहले सूर्य आ जाएगा आपका, फिर बकरी आ जाएगा, फिर मानव आ जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संक्रमण के दौरान संख्या में वृद्धि हो जाती है। वही बार बार बोल रहा हूँ, जो बेसिक साइंस के कई टॉपिक हैं वहाँ से क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं। लिक्योसाइट जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि लिक्योसाइट जो है ये प्रोटेक्ट करता है, तो इसलिए उसके अंतर्गत क्या है, वृद्धि हो जाती है। और यह क्या है, इन्फेक्शन के दौरान क्या है, इसमें वृद्धि हो जाएगी जब मनुष्य के अंतर्गत इन्फेक्शन होगा, तो ल्यूकोसाइट इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये टॉपिक मैंने करवा भी रखे हैं, HTET की आप प्लेलिस्ट में जाओगे वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस गैस को वातावरण में तापमान बढ़ने का कारण माना जाता है? ये वही फिर बेसिक क्वेश्चन, कम से कम 10 क्वेश्चन आ गए हैं आपकी बार साइंस के। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है उसको हम वातावरण का क्या है, बढ़ने का क्या है, कारण मानते हैं। इसके बारे में थोड़ी डिटेल्स भी बता देता हूँ। देखिए, ऐसा माना जाता है कि कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में तापमान बढ़ाने हेतु जिम्मेदार है। ये हल्की गैसों हाइड्रोजन और हीलियम के बाद पृथ्वी का दूसरा वायुमंडल है जो कि अंतरिक्ष में छिपा है अथवा ऑक्सीजन की तरह अणुओं के भीतर समाहित है, और ऐसा माना जाता है कि इसमें काफ़ी मात्रा में नाइट्रोजन उपस्थित है, तो इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड। ये क्वेश्चन फिर स्टेटिक्स जीके का आ गया कि भाई दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है, तो आप सभी को पता है माउंट एवरेस्ट है, जिसकी आपको अट्ठासी अड़तालीस जो है इसकी ऊंचाई है। तो ये आप सभी को पता होगा, स्टेटिक जीके और जो कुछ कॉमन साइंस के टॉपिक है वहाँ से क्वेश्चन उठाए गए हैं। मादा मच्छर खून क्यों चूसती है? आप सभी को पता है जो मादा मच्छर है वह अपने एग फॉर्मेशन के लिए क्या है, खून चूसती है। तो इसलिए अंडों को पुनः उत्पादित करने के लिए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ना कि मलेरिया, ना संक्रमण, ना अपने जीवन के लिए, तो ये सभी क्या है, गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, ध्वनि खाली स्थान में तेज होती है, वही फिर साइंस से लिया गया है। ध्वनि किसमें तेज होती है, ठोस में ज़्यादा तेज होती है, तो ठोस कौन सा है, लकड़ी है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। चांगपा आपने नाम सुना होगा, चांगपा जनजाति कहाँ पाई जाती है, ये आपका ईवीएस का क्वेश्चन है। चांगपा जनजाति जो है आपकी लद्दाख के अंतर्गत पाई जाती है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अगर चांगपा की बात करें, चांगपा की मातृभूमि एक उच्च ऊंचाई वाला पठार है जिसे चंगतांग के नाम से जाना जाता है, जो पश्चिमी और उत्तरी तिब्बत के एक हिस्से को दक्षिण पूर्वी लद्दाख में फैलाता है और चांगपा का अर्थ है नॉर्थ सिन तिब्बती। पहले उन्हें लद्दाखी का एक उपसमूह माना जाता था, लेकिन उनके रीति रिवाज, भाषा और जाति है लद्दाखी के लोगों से क्या है, अलग होती है। तो ये कहाँ पर पाई जाती है, लद्दाख में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ग्राम सभा का कार्य है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताना है कौन सा ग्राम सभा का कार्य है। पंचायत के वार्षिक खातों की समीक्षा करना कार्य है, सामाजिक आर्थिक विकास हेतु योजनाओं तथा कार्यक्रमों को मंजूरी देना, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम के तहत लाभार्थियों के रूप में व्यक्तियों की पहचान करना, या फिर सामाजिक लेखा परीक्षा का प्रयोग करना। तो ये सभी हैं, तो उपरोक्त सभी जो इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में कौन सी गैस शामिल होती है? आपको सभी को पता है, ऑक्सीजन। जैसे कि अगर मैं अपने अकॉर्डिंग बताऊं, 2013 का मैंने पेपर देखा और 2011 का मैंने पेपर देखा। 2011 का पेपर भी मैंने डाल रखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, देख सकते हैं। तो 2013 के ईवीएस के पेपर में मैंने 10 क्वेश्चन जो बेसिक जो टॉपिक हैं साइंस के वो देखने को मिले मेरे को। तीन क्वेश्चन मेरे को प्रकाश संश्लेषण से देखने को मिले और छः क्वेश्चन मेरे को स्टेटिक जीके के देखने के मिले और बाकी जो आपके ईवीएस के जो कॉमन बन जाते हैं वो देखने को मिले। तो आपको ये ज़रूर याद करने चाहिए जो ये टॉपिक है। और 2011 में जैसे मैंने कल उसमें बताया भी था, जनगणना वाला टॉपिक आपको देखने को मिला, उसमें साइंस के टॉपिक भी आपको देखने को मिले, तो उस प्रकार से क्या आपको अंदाज़ा हो जाएगा।
नेक्स्ट है, रसोई में आग के विरुद्ध सुरक्षा उपाय के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? आप सभी को पता है, अगर आग लग जाएगी तो उसमें किसका प्रयोग करते हैं? फायर प्रूफ सिस्टम का हम प्रयोग करते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सूर्य का द्रव्यमान लगभग खाली स्थान का बना होता है। वही फिर स्टेटिक जीके का क्वेश्चन आ गया, जो मैं बोल रहा हूँ स्टेटिक जीके आप पढ़ो और जो साइंस के जो टॉपिक हैं वो आप पढ़ो, जो कॉमन टॉपिक है, साइंस पूरी पढ़ने की जरूरत नहीं है, ज़्यादा समय वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, जो मेन मेन टॉपिक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, क्योंकि zero point nine seven percent oxygen सूर्य का द्रव्यमान लगभग खाली स्थान का बना होता है। ठीक है भाई, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी। तो इस प्रकार से आज का हमने 2013 का पेपर किया, 2011 पेपर हमने करवा दिया था। अगला हम जो नेक्स्ट 2014-15 के ये सभी पेपर के हम डाल देंगे। तो thank you student, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।